So hello everyone, Ananya Agrawal this side, currently a first year MBBS student at VMMC Safdarjung, New Delhi. And आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये जो Salt analysis हमारे Syllabus में ऐड हुआ है उसे एग्जैक्टली कैसे पढ़ना है, because ये सबसे पहले ऐड Neet 2024 के टाइम पे ही हुआ था, हमारे टाइम पे ऐड हुआ था और हम बहुत ज़्यादा सारे बच्चे इतने कंफ्यूज थे कि कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है। सो, आज हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से हैं, कैसे याद कर सकते हो, कुछ Tricks भी बताने वाली हूँ। अपने वीडियो के एंड में मैं अपने शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड करने वाली हूँ और हम Neet 2024 का पेपर भी एनालाइज करने वाले हैं कि उसमें कितने क्वेश्चंस आए और क्या क्या क्वेश्चंस आए। सो लेट्स गेट स्टार्ट। तो ठीक है, सबसे पहले हम एक बार Syllabus देख लेते हैं जो जो ऐड हुआ है। तो ये जो पीडीएफ है ये मेरे टाइम की है, जो हमारा एडेड और रिड्यूस Syllabus आया था। तो principles related to Practical Chemistry, ठीक है। तो आपको सबसे पहली बात तो ये जो आप लेक्चर्स देखोगे वो आप कहीं से भी देख सकते हो, जैसे मैंने अपनी कोचिंग के अटेंड किए थे, यूट्यूब पे भी सेम चीज़ पढ़ा देंगे because मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले लिखा है detection of extra elements, nitrogen, sulphur, halogen, ये जीओसी की लास्ट में लिखा है, आप पढ़ सकते हो। डिटेक्शन ऑफ ये फंक्शनल ग्रुप्स की डिटेक्शन, ये भी कुछ कुछ पार्ट एनसीईआरटी में कुछ कुछ आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। जैसे हाइड्रोक्सिल ग्रुप के लिए कैन टेस्ट होता है, फिनोलिक फिनोलिक ग्रुप के लिए F E C L three test होता है, तो कुछ कुछ एक्स्ट्रा टेस्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। फिर आ जाते हैं chemistry involve in the preparation of Mohr salt, potash alum, इन सब की प्रिपरेशन पढ़नी है और इनका फॉर्मूला आना चाहिए, कितने वाटर अटैच होते हैं उसमें, ये सब आपको आना चाहिए। फिर formation of organic compounds like acetanilide, paranitro acetanilide, aniline yellow, iodoform, ये मेनली आपकी एनसीईआरटी में भी है, बट अलग से इसका एक बार मैकेनिज्म और स्ट्रक्चर थोड़ी डिटेल में देखना पड़ेगा आपको। फिर आ जाते हैं टाइट्रीमेट्रिक एक्सरसाइजेस, ये बेसिकली मोल कंसेप्ट से रिलेटेड है, इतना कुछ टफ नहीं है, इसके लिए आपको एक बार वीडियो देखनी चाहिए। इंडिकेटर्स का आपको पीएच, मैकेनिज्म, स्ट्रक्चर, कलर और पीएच, ये सारा आपको पढ़ना है। ऑक्सैलिक एसिड वर्सेस KMnO4, ये सब ये सब भी आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर आते हैं Salt analysis पे। Salt analysis के लिए अब आपको मैं अपने नोट्स भी देने वाली हूँ, और यह जब आप यूट्यूब से इसका लेक्चर आपको देख मतलब देख लो, क्योंकि अभी अभी भी तीन चार महीने हैं, इसको एक बार ढंग से पढ़ लो, थोड़ा टफ है। लाइक मैं अपने नोट्स भी दूंगी, उसमें थोड़ा एक्स्ट्रा ही है, तो मैं आपको बताऊंगी उन नोट्स को भी कैसे यूज़ करना है, बट इसके आपको भी नोट्स बनाने हैं क्योंकि ये इतना ईजी नहीं है, थोड़ा सा रटने वाला पार्ट इसमें टफ है, बार बार पढ़ना पड़ेगा। तो इंपॉर्टेंट ये है कि आप अभी से स्टार्ट कर दो Salt analysis पढ़ना, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और ये बोर्ड्स में भी आने वाला है, आपके बोर्ड में भी वाइवा में पूछते हैं ये सारा Salt analysis वगैरह, तो ये इसलिए आपको आना ही चाहिए। डायनामिक्स से आप खुद कर सकते हो, इसमें कुछ इतना मुश्किल नहीं है। तो सबसे पहले हम हाई यील्ड एरियाज की बात करते हैं कि क्या क्या बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ।
ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट देख लेते हैं for NEET as well as boards का वाइवा। तो पीपीटीज और उनके कलर, जैसे A G C L, A G B R, A G I, इन सब के कलर अलग हैं। ऐसी पीपीटीज के कलर आपको आने चाहिए, है ना। बेरियम सल्फेट वाइट है, जितने भी पीपीटीज हैं उनके कलर, जो मेजर पीपीटीज हैं उनके कलर आपको आने चाहिए, ठीक है। टेस्ट फॉर फंक्शनल ग्रुप्स, ये जो ऊपर लिखा था टेस्ट आपको कुछ कुछ एनसीईआरटी में दिया है, थोड़ी डिटेल में पढ़ लेना, कुछ एक्स्ट्रा टेस्ट भी आप याद कर लेना। फिर preliminary and confirmation test of ions, ये Salt analysis में ही आता है, ठीक है, तो इसको भी आपको थोड़ा डेप्थ में पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा लंबा टॉपिक है ये। फिर इंडिकेटर्स मैंने बता दिया, डबल सॉल्ट्स, डबल सॉल्ट्स वही जैसे मोर सॉल्ट हो गया, पोटेशियम, पोटैश एलम हो गया, इसी और डबल सॉल्ट्स भी होते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के चैप्टर में भी शायद और ऐसे डबल सॉल्ट्स हैं, तो थोड़ा डबल सॉल्ट्स का फॉर्मूला वगैरह नेम आपको याद होना चाहिए। फिर और क्या क्या इंपॉर्टेंट है ये देखो, ग्रुप्स वन टू सिक्स, <clears throat> ये जो सारे आयंस हैं इनको हमने सिक्स ग्रुप्स में डिवाइड किया है, तो आपको सारे ग्रुप्स और उनके अंडर क्या क्या आयंस आते हैं ये आना चाहिए। बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, जैसे हमने किस बेसिस पे इन ग्रुप्स को डिवाइड किया है ये आना चाहिए, ठीक है। इसकी ट्रिक मैं आपको अभी अपने शॉर्ट नोट से बताऊंगी। फिर ब्राउन रिंग टेस्ट, ये एनसीईआरटी में भी है, इसको थोड़ा डेप्थ में पढ़ना है। C R O five butterfly structure, blue colour कब बनता है, पेरोक्साइड डालने पे बनता है क्रोमेट में, तो सी आर ओ फाइव के बारे में पढ़ना आपको। Nessler's reagent, iodide of Menin's base, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये वाइवा में भी पूछा गया था मुझसे। Chromyl chloride, chromyl chloride gas कैसे बनती है ये पढ़ना आपको। एजी के पीपीटीज हो गए और उनकी सॉल्युबिलिटी इन सॉल्वेंट। एजोडाइज, जैसे एनिलीन येलो है, येलो कलर की होती है, एक और होती है जिसमें OH लग जाता है तो वो ऑरेंज कलर का होता है, है ना, ये अमीन्स के चैप्टर में शायद। और ऐसी और एजोडाइज भी होते हैं, कुछ कुछ एक्स्ट्रा एजोडाइज भी होते हैं, वो आपको पढ़ने हैं। फ्लेम टेस्ट पढ़ना है केटायंस का, और नॉर्मल भी क्या क्या कलर आता है, flame test. N I D M G whole twice, ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में भी है और इसमें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर आपको याद करना है, कितने five membered hydrogen bonded chains हैं, six membered hydrogen bond chain, chains हैं। इस, डी एस पी टू होता है, ये रेड कलर का होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होता है। ऐसी बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। फिर जिंकेट्स और इल्यूमिनेट्स पता होने चाहिए, है ना, कब कब वो सॉल्युबल हो जाते हैं किस सॉल्वेंट में, सोडियम का जिंकेट, इल्यूमिनेट, ऐसे आपको याद करना है। फिर जीओसी का क्वालिटेटिव पार्ट जो लास्ट में दिया है, प्रशियन ब्लू, फेरी फेरोसाइनाइड, है ना, फॉर्मूला और रिएक्शन आनी ही आनी चाहिए। ब्लड रेड, ये तो ब्लड रेड तो क्योंकि जीओसी में पहले भी आ रखा है, Neet का पीवाईक्यू है ब्लड रेड, इफ, जब थायोसाइनाइड आयन आ जाता है, ठीक है। फिर ये जो तीन हाइड्रोक्साइड्स हैं इनका कलर याद करना है आपको ग्रीन। और कुछ कुछ रिएक्शन जैसे ये हो गया एक, लेड क्रोमेट को, जब लेड क्रोमेट हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड में सॉल्यूबल है तो सोडियम टेट्रा हाइड्रोक्सोप्लम्बेट बनता है, है ना। ऐसे आ, आपको ये दो रिएक्शंस भी काफ़ी बार पूछी गई हैं, जैसे मैंने अपने मॉड्यूल और टेस्ट में देखी है रिएक्शन बार बार ऐसी। आ, और जैसे लेड सल्फेट है तो वो अमोनियम एसीटेट में सॉल्यूबल हो जाता है, अमोनियम टेट्रा एसिटोप्लम्बेट। तो पीपीटी अगर सॉल्यूबल हुआ तो पीपीटी का कलर भी चला जाएगा, इसलिए ये रिएक्शंस इंपॉर्टेंट होती हैं। तो ये थे सबसे ज़्यादा high yield areas. Salt analysis आपको डेप्थ में पढ़ना है, एक दो मैं आपको Tricks बताने वाली हूँ कि कैसे करना है।
सो ठीक है, अब मेरे नोट्स पे आ जाते हैं। इसमें मैं पहले बता दूँ कुछ कुछ चीज़ें जो आयन से रिलेटेड है, हाई लेवल की हैं। लाइक मैं थोड़ा JEE लेवल का पढ़ा था क्योंकि मेरे को लाइक Neet पे बिल्कुल, एनटीए पे बिल्कुल ट्रस्ट नहीं है कि वो मतलब कितना लेवल का डाल सकता है, है ना, क्योंकि JEE मेंस में आता है इतना लेवल, तो मैंने JEE मेंस के लेवल तक अच्छे से पढ़ा था Salt analysis. तो आपको सब नहीं पढ़ना है, कुछ कुछ चीज़ें मैंने रेड में कर रखी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और मेजर चीज़ें जो आपको Salt analysis की आनी चाहिए वो आपको मेरे पीडीएफ में मिल जाएगी। और कभी बाय चांस अगर आप किसी हाई लेवल क्वेश्चन को इंकाउंटर कर लेते हो तो मेरे नोट्स में भी आप उसका सोल्यूशन ढूंढ सकते हो। सब कुछ आपको नहीं पढ़ना है, कुछ कुछ चीज़ें मैंने काट भी रखी हैं, तो आ जाओ देखते हैं। तो सबसे पहले ये तो प्रैक्टिकल पार्ट है फंक्शनल ग्रुप्स का जो मैं कह रही थी, वो आप इन नोट से पढ़ोगे। जैसे अल्कोहल्स का कैन टेस्ट मैंने लिखा हुआ है, क्या बनता है, सेवन कोऑर्डिनेटेड कंपाउंड बनता है, ये चीज़ आपको देखनी है। F E C L three लिखा हुआ है ना, ये आप कर लोगे। फिर इसमें ऐसे एनायंस की भी मैंने कुछ कुछ टेस्ट लिख रखे हैं, जैसे क्लोराइड का पूरा लिख रखा है, है ना, कब कब क्या बनता है, तो ये आपको आना चाहिए क्योंकि आपके हेलाइड्स भी लिखे हुए हैं Syllabus में, ठीक है। फिर आ जाओ आप केटायंस पे आ जाओ। तो केटायंस की मैं आपको ट्रिक बताती हूँ कि कैसे याद करना है। जैसे ये केटायंस हमारे Syllabus में इंक्लूडेड है, तो सबसे पहले तो अमोनियम आयन, ठीक है, उसका रिएजेंट आपको याद करना है। अमोनियम गैस बनती है, इसमें कुछ मुश्किल नहीं है, ग्रुप जीरो। फिर group one, A G P B H G two plus two, तो इसका निमोनिक है आजा पब हग, ठीक है, याद रखना कि पी बी प्लस टू में है और H G two plus two है, ठीक है। इसका रिएजेंट आपको याद करना है और इसके रिएजेंट में ये सारे वाइट पीपीटी देते हैं, तो ये इसका बेसिस है क्लासिफिकेशन का, तो ऐसे आपको सबका बेसिस आना चाहिए। फिर ग्रुप टू में दो ग्रुप्स होते हैं, ए और बी। तो ए है हमारा hug cute pub buy candies, मतलब हैंड राइटिंग की थोड़ी दिक्कत हो सकती है लेकिन कोशिश करना समझने की। तो इसमें एच जी प्लस टू में ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे H G two plus two है, बेसिकली एक एच जी प्लस वन में, यहाँ पे एच जी प्लस टू है, and hug cute pub buy candies, ठीक है। ये सारे इनसॉल्यूबल हैं uh, इस रिएजेंट में, ठीक है। ये सारे ब्लैक कलर के पीपीटीज बनाते हैं, कैडमियम येलो कलर का बनाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। फिर ग्रुप बी पे आ जाओ, ये शायद Neet के Syllabus में नहीं है। फिर ग्रुप थ्री फील कर, है ना, group three three members, iron aluminium chromium, feel कर, इनके पीपीटीज के कलर और रिएजेंट। ये हमारा रिएजेंट है, तो हमें पता है ये हाइड्रोक्साइड बना लेंगे इस रिएजेंट में सारे, ठीक है। इनका के एस पी लो होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए पीपीटी जल्दी बनाते हैं, जल्दी प्रेसिपिटेट हो गए इसलिए पहले आ गए ना, तो ये ग्रुप थ्री है। जो ग्रुप फोर है वो धीरे प्रेसिपिटेट होगा, है ना, तो उसका हायर के एस पी है, तभी वो बाद में प्रेसिपिटेट हुए, ठीक है। इसका निमोनिक है निकोमनजन, ठीक है, nickel cobalt manganese zinc. Colour याद रखना है, निकल और कोबाल्ट ब्लैक कलर का पीपीटी बनाता है, मैंगनीज हमारा पिंक या बफ कलर भी कहते हैं, एंड जिंक हमारा व्हाइट कलर का पीपीटी बनाता है, ठीक है। इनके सल्फाइड्स का कलर है बेसिकली, क्योंकि हमारा रिएजेंट ही है। फिर ग्रुप फाइव का निमोनिक है बकासुर, केएसपी का ऑर्डर है, सॉल्युबिलिटी हमारी टॉप टू बॉटम कम होती है ग्रुप टू में, ग्रुप टू एज इन की जो हमारा अल्कलीन अर्थ मेटल्स हैं। फिर ग्रुप सिक्स में सिर्फ मैग्नीशियम है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, इसका reagent N A two H P O four. फिर जो पूरी सीरीज है कि हमने कैसे इनको निकाला, तो यहाँ मैंने छोटा छोटा लिख रखा है। जैसे सबसे पहले कोई भी मेटल है, हम Salt analysis क्यों करते हैं, ये देखने के लिए कि वो मतलब अप्रोक्सीमेट आइडिया लगाने के लिए वो कौन सा मेटल है, ठीक है। तो सबसे पहले ये पूरी हायरार्की है, पहले एच सी एल डाल के देखते हैं हम, अगर पीपीटी बन गया तो वो ग्रुप वन के हैं, क्योंकि इन सब के क्लोराइड्स वाइट कलर के पीपीटी बना देते हैं। अगर वो सॉल्युबल हुआ तो फिल्ट्रेट में चला गया। फिर हमने H two S in presence of H C L डाला, ठीक है, प्रेसिपिटेट कर गए तो ग्रुप टू हो सकता है, अगर नहीं करे तो हम आगे चलें। तो ऐसे ऐसे हम चलते जाते हैं। तो ये एक हायरार्की है कि हमने कैसे डिवाइड करा है, तो ये आप देख लेना। फिर मेरे पीडीएफ में सब कुछ लिखा है, जैसे ये हमारी डी ब्लॉक की रिएक्शन है, यहाँ लिख रखी है, है ना। तो ये सब आपको याद करना है, ऊपर ऊपर से एक बार देख लो, सब कुछ नहीं याद करना है, जितना हो सके। और जो मैंने हाई एरियाज बताए हैं वो तो याद आपको टिप्स पे होने ही होने चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ अमोनिया का मैंने लिखा है कंफर्मेटरी टेस्ट, ये ऊपर वाले प्रीलिमिनरी थे, अब कंफर्मेटरी टेस्ट अमोनिया के मैंने एक जगह पे लिखे हुए हैं, ठीक है। ग्रुप टू ऐसे ही पूरा लिखा हुआ है, आपको पीडीएफ पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब जैसे H G two plus two का मैंने एच जी प्लस टू का मैंने लिखा था, बट ये हमारे Syllabus में नहीं है तो मैंने काट दिया है, तो टाइम बचे तो आप ये पढ़ सकते हो, नेसेसिटी नहीं है। मैंने काट रखा है जो जो इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉपर प्लस टू का लिखा है, ऐसी पूरी पीडीएफ है, ठीक है। तो इसमें मैंने माइंड मैप्स बना रखे हैं बहुत अच्छे अच्छे, तो आप मेरे शॉर्ट नोट से प्रिपेयर कर सकते हो। या तो यार आपको थोड़ा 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 खुद ही करना पड़ेगा, थोड़ा मुश्किल है I agree, but अब Syllabus में एडेड है तो थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। फिर ऐसी iron plus two, iron plus three, ferri ferri brown होता है, फेरो फेरो वाइट होता है, फेरी फेरो तो हमें पता है प्रशियन ब्लू होता है, but ferri ferri brown colour का होता है, है ना, एंड फेरो फेरो अपना वाइट कलर का होता है। तो कुछ बेसिक चीज़ें, ठीक है। तो ऐसे आप पूरा पीडीएफ पढ़ लेना। तो ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हो। और अब एक बार हम ये भी देख लेते हैं कि लाइक Neet 2024 के पेपर में क्या क्या आया था। तो ठीक है, अब अगर Neet 2024 की बात करें तो बस दो क्वेश्चंस आए थे, Salt analysis और ये जो Practical Chemistry वाला पार्ट है, और वो भी सेक्शन बी में। बट इससे आप ये मत सोचना कि आपके भी सेक्शन बी में है, because ये पहली बार Syllabus में ऐड हुआ था, तो हो सकता है एनटीए ने इसलिए सेक्शन बी में डाल दिया हो, ठीक है। तो दो ही क्वेश्चंस आए थे, एक तो ये अपना ग्रुप जीरो से सिक्स की क्लासिफिकेशन पूछी थी कि इनको जीरो से सिक्स में डालो, ठीक है, इंक्रीजिंग ग्रुप नंबर के ऑर्डर में डालना है। तो ये तो आपका वही जो ग्रुप्स मैंने याद करा है उसके बेसिस पे, वो तो सबसे बेसिक चीज़ है। फिर एक और क्वेश्चन आया था मोर सॉल्ट से रिलेटेड, मोर सॉल्ट हमारा Syllabus में लिखा होता तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया।
तो Neet 2024 में दो ही क्वेश्चंस आए हैं, लेकिन आपको इसको डेप्थ में पढ़ना है बिकॉज बहुत सारे चांसेस हैं कि वो सेक्शन ए में डाल, डाल दे। एनटीए ने कब कहा कि वो सेक्शन बी में ही डालेंगे, तो आपको प्रिपेयर्ड रहना चाहिए। जितना Syllabus में क्लियरली मेंशन्ड है उतना आप पहले पढ़ो। Salt analysis जितने कैटायंस करके उसको अच्छे से पढ़ लो। जितना प्रोक्रेस्टिनेट करोगे उतनी दिक्कत होगी। एंड मेरे नोट्स में से फिर जो एक्स्ट्रा बचेगा वो आप बाद में पढ़ सकते हो, फिर धीरे धीरे हर रोज़ थोड़ा थोड़ा पढ़ लिया करो। Salt analysis आप हर रोज़ आधा घंटा भी पढ़ोगे ना, लाइक सुबह उठते साथ आधा घंटा Salt analysis के दो पेज पढ़ लिए, खत्म। ऐसे आपका धीरे धीरे रट जाएगा और कोई टेंशन लेने की बात नहीं बचेगी। एक बात आप ये भी ध्यान रखो कि इसकी ना जितना आप क्वेश्चन Practice करोगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, क्योंकि ये एक दिन में याद नहीं होता है। मेरे को भी हमारे सर हमें हर रोज़ रिवाइज कराते थे, बोल बोल के क्वेश्चंस पूछते थे, चाहे नॉर्मल क्लास का लेक्चर भी है वो क्लास के एंड में टेन क्वेश्चंस पूछते थे पूरी क्लास से। तो ऐसे हमारा रिपीटेड रिवीजन से ही मुझे याद हुआ है, इतना ईजी नहीं होता याद करना। कोई भी नहीं चाहता कि उनका Neet का पेपर बस इन एक दो चीज़ों की वजह से ख़राब हो जाए, ठीक है। एंड क्वेश्चन Practice की बात तो आप JEE मेंस के पी वाई क्यू में आप ट्राई कर सकते हो, बिकॉज JEE मेंस में Salt analysis काफ़ी टाइम से एडेड है, तो आप वहाँ से क्वेश्चन Practice कर सकते हो। और कोचिंग, अगर आपकी कोचिंग भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करे तो वो क्वेश्चन भी आपको Practice करने ही करने चाहिए। So I think guys this was all for today. आपको मेरे नोट्स और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। So see you next time.